जय श्री राधे कृष्णा। आज मैं बनाने वाली हूँ ब्रेड से एक ऐसी रेसिपी जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये तीन प्याज लिए हैं। प्याज को मैंने पहले से छील कर लिया है और ये जो प्याज है इसे आपको इस तरीके से दो हिस्सों में कट कर लेना है। इस रेसिपी के लिए हमें प्याज के बारीक बारीक लंबे लंबे लच्छे चाहिए। तो यहाँ पर देखिए इसके बारीक बारीक लंबे लच्छे करने के लिए मैंने ये लिया है चिप्स कटर और इसकी हेल्प से इस तरीके से हम प्याज को घिसेंगे तो बारीक बारीक लंबे लंबे लच्छे इसके आ जाएंगे। आप चाहें तो इसे नाइफ से भी कट कर सकते हैं, लेकिन इस तरह जब हम घिसते हैं तो सभी लच्छे एक जैसे आते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारे प्याज को घिस लिया है और प्याज के जो सारे लच्छे हैं ना बहुत ही बढ़िया पतले पतले आए हैं और सभी लच्छे एक जैसे आए हैं। तो इसी तरीके से आपको प्याज को तैयार कर लेना है। अब यहाँ पर मैंने लिया है एक कच्चा आलू, जिसे मैंने पहले से छील लिया है और इसे पानी में डाल दिया था ताकि से ये काला ना पड़े। अब ये जो आलू है इसे भी आपको घिसना है। तो यहाँ पर ग्रेटर की हेल्प से आप इसे घिसेंगे और इसके हमें लंबे लंबे लच्छे बनाने हैं। तो ये देखिए इस तरह मीडियम साइज़ वाले ग्रेटर से मैंने आलू को घिस लिया है। आलू के लच्छे बनाने के बाद आपको इन्हें बहुत ही अच्छे से दो तीन बार पानी से धोना है और उसके बाद इसे बहुत ही अच्छे से आपको निचोड़ लेना है। तो यहाँ पर देखिए आलू के लच्छों को धोकर निचोड़ कर मैंने लिया है, इनमें बिल्कुल भी अब पानी नहीं है। तो इसी तरह आप आलू को तैयार करेंगे। अब यहाँ पर ये जो आलू के लच्छे हैं इसके अंदर ही हम डाल देंगे ये प्याज के लच्छे। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो हरी मिर्च जिन्हें बारीक कट करके लिया है। साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। अब यहाँ कुछ मसाले जाएंगे तो आधा चम्मच जा रहा है लाल मिर्च पाउडर, इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर, ये इसमें जा रहा है आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डाल दिया है, आधा चम्मच आमचूर पाउडर और इसमें हम डाल रहे हैं आधा चम्मच नमक। मसाले आप अपने स्वाद अनुसार थोड़े कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। आधा चम्मच मैंने इसमें अजवाइन डाल दिया है और दो पिंच इसमें हींग डाल दिया है। हींग और अजवाइन ज़रूर डालिएगा, पेट के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। आधा चम्मच साबुत धनिया को हल्का सा क्रश करते हुए डाला है। साबुत धनिया डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। सभी मसालों को इसमें आपको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए ये तैयार हो चुका है। अब यहाँ पर मैंने लिया है बेसन। ये आधा कप बेसन है जिसमें से लगभग दो चम्मच के करीब बेसन अभी मैंने बचा लिया है, बाद में ज़रूरत होगी तो हम इसे डालेंगे। अभी आप इसमें पानी नहीं डालेंगे, बाद में ज़रूरत होगी तब पानी हमें डालना है। अभी आप इसी तरह इसे मिक्स करें। आलू और प्याज में जो मॉइस्चर है ना उससे काफ़ी हद तक ये इस तरह तैयार हो जाएगा। अब जो बचा हुआ बेसन था वो भी मैं इसके अंदर डाल दे रही हूँ। साथ ही नाश्ता अच्छा क्रिस्पी बने और ठंडा होने के बाद भी ये काफ़ी देर तक क्रिस्पी रहे तो इसके लिए एक चम्मच चावल का आटा इसमें डाल दिया है। अच्छी तरीके से इसे हम मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर अच्छी तरह मिक्स कर लिया है और अब मुझे लग रहा है कि इसमें थोड़ा सा पानी डालना चाहिए।
तो यहाँ पर लगभग दो से तीन चम्मच के करीब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है, इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है। तो बस पानी डालने के बाद इसे मिक्स कर दिया है और इस तरीके का ही इसे आपको रखना है। ज़्यादा पतला कर देंगे तो जो नाश्ता है वो अच्छा नहीं बनेगा। अब यहाँ पर ये मैंने दो ब्रेड लिए हैं। आप वाइट या ब्राउन जो भी ब्रेड पसंद करते हो वो ले सकते हैं। और ब्रेड को आपको इस तरीके से कट करना है। एक साथ मैंने दो ब्रेड रखे हैं, पहले लंबाई में कट कर लिया है और अब हम इन्हें ऐसे कट कर लेते हैं। तो आपको एक ब्रेड से फोर पीस ये तैयार करने हैं। तो ये देखिए इस तरीके से आप ब्रेड को तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पर इसे भी मैं कट कर लेती हूँ। और अब आपको क्या करना है, देखिए आपको ये जो ब्रेड है इनमें से एक पीस उठाना है और ये जो आपने बेसन, आलू और प्याज वाला बैटर तैयार किया है इसे ब्रेड के पीस के ऊपर ऐसे लगाना है। एक साइड लगाने के बाद इसे पलट देंगे और दूसरी तरफ भी अच्छे से ये आप इसके ऊपर लगा देंगे और बस इस तरीके से ये तैयार हो जाएगा। और अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर आपको इसे गरम तेल में डालना है और गैस का फ्लेम आपको मीडियम रखना है। अगर आप इसे लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो नाश्ता ऑयल ज़्यादा सोख लेगा, अगर हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे तो नाश्ता जो है वो बाहर से सिक जाएगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो इसलिए इसे मीडियम फ्लेम पर आपको फ्राई करना है। तो थोड़ी देर के लिए एक तरफ से इसे सिकने दें और उसके बाद आप इन्हें पलट दें और अलट पलट कर बहुत ही अच्छे से डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें फ्राई कीजिए। ये नाश्ता बहुत ही मज़ेदार बनता है, बाहर से बहुत ही क्रिस्पी कुरकुरा होता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने अलट पलट कर फ्राई कर रही हूँ और आप देख सकते हैं कलर अच्छा आ चुका है। तो इसे आप कभी भी बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। अगर आप बरसात के दिनों में कुछ स्पेशल खाना चाहते हैं तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। तो बस ये हमारा नाश्ता तैयार है, इसे निकाल लेते हैं। सभी पीसेस आपको इसी तरीके से फ्राई करके तैयार करने हैं। बस अब देर किस बात की, इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए। इसे आप सॉस या चटनी किसी के भी साथ खा सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है। तो घर में कोई ख़ास मेहमान आ रहे हैं और आप चाहते हैं कि नॉर्मल पकौड़े से हटकर कुछ अलग बनाया जाए तो ये रेसिपी बहुत ही बढ़िया रहेगी। अगर आपको आज की ये ब्रेड की सिंपल सी टेस्टी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पर क्लिक करें। साथ ही आप मेरे फेसबुक पेज को फॉलो करना ना भूलें। ये देखिए बहुत ही मज़ेदार सा टेस्टी नाश्ता। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।